बॉलीवुड के वर्सेटाइल एक्टर manoj bajpayee 52 साल के हो गए हैं। उनका जन्म 23 अप्रैल 1969 को बिहार के पश्चिम चंपारण जिले के बेलवा गांव में हुआ था। मनोज ने 1994 में आई फिल्म द्रोहकाल से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। तब से अब तक 27 साल के करियर में उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। लेकिन उनके लिए यहाँ तक का सफ़र तय करना आसान नहीं था। उन्होंने यहाँ तक पहुँचने में बहुत पापड़ बेले हैं। संघर्ष के दिनों में वो इतना हार गए थे कि खुद की जान तक लेने की सोच डाली थी, लेकिन फिर कुछ दोस्तों की वजह से उनकी किस्मत पलटी। बता दें कि मनोज ने स्ट्रगलिंग के दौरान दिल्ली की एक लड़की से शादी की थी, लेकिन यह शादी लंबे समय तक नहीं चल पाई और 2 महीने में ही दोनों अलग हो गए। जी हाँ, इसके बाद उन्होंने फिल्म करीब 1998 में डेब्यू किया और एक्ट्रेस नेहा से उन्होंने 2006 में शादी कर ली। फिल्मों में विलन, कॉमेडी से लेकर सीरियस रोल करने वाले manoj bajpayee ने इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। आज भले ही वो जाना माना चेहरा है, लेकिन उनका यहाँ तक का सफ़र आसान नहीं था। मनोज ने अपनी स्कूली पढ़ाई राजा हाई स्कूल बेतिया जिले से की। इसके बाद सत्यवती कॉलेज गए, फिर दिल्ली विश्वविद्यालय के रामजस कॉलेज से ग्रेजुएट हुए। उन्होंने एक इंटरव्यू में उस दौर के बारे में बताया था जब उनके मन में खुद की जान लेने के ख्याल आई थी। जी हाँ, उन्होंने बताया था कि वो हमेशा ही हीरो बनना चाहते थे, जिसके चलते 17 साल की उम्र में ही बिहार स्थित अपने बेतिया गांव छोड़कर वो दिल्ली आ गए थे। यहाँ आकर उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा यानी कि NSD के बारे में सुना था। मनोज ने फिर NSD में एडमिशन लेने का मन बनाया, लेकिन NSD में दाखिले के लिए 3 बार फॉर्म भरा, पर किसी वजह से तीनों बार रिजेक्ट हो गया। उन्होंने बताया कि जब वो रिजेक्ट हुए, ऐसा लगा कि उनका सपना टूट गया और वो खुदकुशी करने वाले थे। मनोज ने बताया कि इस मुश्किल दौर में उनके दोस्त काम आए और दोस्तों ने उनका ख्याल रखा। उस दौरान रघुवीर यादव के कहने पर उन्होंने बैरी जॉन की वर्कशॉप ज्वाइन की। बैरी जॉन मनोज के टैलेंट से इतने इम्प्रेस हुए कि उन्हें अपना असिस्टेंट बना लिया। वहीं मनोज की हिम्मत लौटी और उन्होंने सालों बाद NSD में फिर से आवेदन किया और इस बार उन्हें सफलता मिली। फिल्मों में उन्हें पहला मौका शेखर कपूर ने दिया था। 1994 में फिल्म बैंडिट क्वीन से फिल्मी करियर की शुरुआत की, लेकिन उन्हें पहचान मिली 1998 में राम गोपाल वर्मा की फिल्म सत्या से। फिल्म सत्या और सूल के लिए उन्हें फिल्म मेकर बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी उन्हें मिला। फिल्म पिंजर के लिए उन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड मिला। बता दें कि नेहा और मनोज की पहली मुलाकात फिल्म करीब के रिलीज के बाद हुई। नेहा की फिल्म करीब और मनोज की फिल्म सत्या एक साथ ही रिलीज हुई थी। हालांकि ये उनकी दूसरी शादी है। उनकी पहली शादी दिल्ली की एक लड़की के साथ हुई थी, लेकिन दोनों के बीच रिश्ता ज़्यादा लंबा नहीं चला और तलाक हो गया। इसके बाद उन्होंने एक्ट्रेस नेहा से शादी कर ली। जी हाँ, आपको बता दें कि manoj bajpayee की ज़िंदगी भी आसान नहीं रही है। तो आपको इस पर क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताइए। जुड़े रहिए हमारे साथ। next9news से सुरभि की रिपोर्ट।